दोस्तों ये विडियो उनके लिए जो सोचते हैं कि शादी से पहले संबंध बना कर मौज मस्ती की जा सकते हैं जियां आजकल के युवाओं को अपने उपर कंट्रोल ही नहीं रहा है आजकल तो 11 में रहते हैं जहां बिना शादी किये ये रातों को हसीन बना देते हैं कहने का मतलब है कि शादी की कोई टेंचन नहीं और लड़का लड़की को एक साथ रात बिताने का मौका भी मिल जाता है अजकल ओयो रूम से लेकर तमाम होटेल योवाओं से भरे रहते हैं क्योंकि हर वीकेंड इन्हें मस्ती करने जो निकलना है दिन में नशा किया और रात को संबंद बनाया ऐसे में बच्चा होने का डर तो लड़कियों में रहता ही है और वो कई तरह की बच्चा गिराने वाली दवाईयों का सेवन करने लगती है जिनका असर इन्हें रियल लाइफ में तब पता चलता है जब ये शादी करके बच्चे पैदा करना चाहती है जियां तब इन्ही लड़कियों को बहुत तकलीफ उठानी पड़ती है अज हम आपको बताते हैं कि आखर में पेट में एक स्वस्थ बच्चे को कैसे पाला जा सकता है इस वीडियो को आप अन तक जरूर देखेगा अपनी कोक से नए जीवन को जन देना किसी भी महिला के जीवन का सबसे अनुबंपल होता है इस एहसास के लिए अपनी गर्भावस्ता के दौरान वो कई सपने भी सजाती है महिला के मन में ये जानने की काफी ओमंग होती है कि बच्चा गर्भ में किस तरह से पल रहा है उसका विकास किस तरह से हो रहा है वो क्या क्या कर रहा है अरिवार के दूसरे लोग भी इस दौरान महिला के काफी देखभाल करते है आईए जानते हैं गर्भ में किस तरह बड़ा होता है शशो कौन सा समय गर्भधरन के लिए बहतर उवल्यूशन के समय यानि इसके एक दो दिन पहले यौन संबंध बनाना लाफकारी होता है इस समय शुकरानू और अंडे के मिलन यानि निशेचन होने के संभावना सरवार्थिक होती है ट्यूब में निशेचन होने के 5-6 दिन में भृन गर्भाशय में आकर सतह पर चिपक जाता है जिससे प्रत्यर ओपन कहा जाता है इस दोरान महिला को हलकी ब्लीडिंग या स्पॉर्टिंग हो सकती है जो समाने है गर्भ गर्भाशय में ही अपने विक्सित होने का पूरा सफरताय कर लेता है कैसे जाने गर्भधारन हुआ है समाने तोर पर महिला को शुरुआत में तो ये पता नहीं होता कि वो गर्भधारन कर चुके है पीरियड के चौथे हफ़ते यानि 28 दिन बाद भी महवारी नहीं आती है तो प्रिग्नेंसी का टेस्ट कराना चाहिए अगर टेस्ट पॉजिटिव आया तो गर्भधारन होने के कारण थोड़ी कमजोरी थकान अचानक मूड बदलना और उल्टी आने की समस्या हो सकते है जैसे जैसे भुरून का विकास होता है उसके आसपास पानी की थैली बनने लगती है जो उसके लिए तक्ये का काम करते है इस दोरान एक प्लेसेंटा, एक गोल्डिस्क की समान औरगन भी बनने लगता है ये मा और शिशु को जोडता है जिससे मा के पोशक तत्व शिशु को मिलता है पहले महीने में शिशु का चेहरा आकार लेने लगता है इस दोरान मुह, आखे, नीचे का जबडा और गला भी बनने लगता है साथी रक्त कोशिकाएं बननी शुरू हो जाती है और रक्त प्रबाह शुरू हो जाता है पहले महीने के आन तक भ्रुन का आकार चावल के दाने से भी छोटा होता है दूसरे महीने में चेहरा और अधिक विकास करने लगता है धीरी-धीरे भ्रुन के दोनों कान बनने शुरू हो जाते है दोनों हाथ पैर, उनकी उंगलियां, आहार न लिका और हड़ियां बनना भी आरंब हो जाती है छटे सब्ताह में शिशु की धड़कन सोनोग्राफी के माधियम से देखी जा सकते है दिमाग और स्पाइनल कॉर्ट बनाने वाली निूरल ट्यूब बन जाते है शिशु में थोड़ी सी महसूस करने की शमता पैदा होने लगती है इस महीने के अंत तक शिशु विक्सित होकर डेट सेंटीमीटर का हो जाता है और उसका वजन एक ग्राम होता है नवे से तेर्वे सब्ताह का समय शिशु के विकास का महत्वपूर्ण पड़ाव होता है इसलिए इसे पीरियड ओफ और्गिनोजेनेसिस भी कहते हैं इसलिए गर्भस्त महिला को अपना विशेश ध्यान रखना होता है छोटी मोटी समस्या होने पर महिला को बिना चिकित सकी ये सलाह के दवाई नहीं लेनी चाहिए शिशु के विकास का पहला चरन तीन महिनों में पूरा हो जाता है इसलिए इसके बाद गर्भात होने की संभाबना कमी रहते है तीसरे महिने के अंत तक शिशु के लंबाई 5.4 सेंटीमीटर हो जाती है और वजन 4 ग्राम होता है महिला का शिशु से भावनात्मक रूप से लगाव होना शुरू हो जाता है चौथे महिने में आखें, भौहें, नाखून और जननांग बन जाते हैं दांत और हड्डियां मजबूत होने लगती हैं अब शिशु सेर घुमाना, अंगूठा चूसना आदी शुरू कर देता है इस महिने फीटल डोपनर मशीन से माँ बच्चे की धड़कन को पहली बार सुन सकते हैं समाने तया इस समय डॉक्टर आपको डिलिवरी की तारीख दे रहते हैं शिशु का वजन 100 ग्राम तथा लंबाई 11.5 सेंटिमीटर होता है पंच्वे महिने में सिर के बाल बनना शुरू हो जाते हैं पंधा, कमर और कान बालों से ढके होते हैं ये बाल बहुत मुलायम और भूरे रंके होते हैं ये बाल जन्ब के बाद पहले सब्था तक जठ जाते हैं इसके अलावा शिशु पर एक कुवैक्स जैसी कोटिंग होते है जो जन्द के समय निकल जाते है इस समय शिशु के मांस पेशियां विक्सित हो जाते हैं इसलिए वो हल्चल शुरू कर देता है जिसे मां महसूस कर सकते है महीने के अन तक वजन 300 ग्राम और लंबाई 16.5 सेंटीमीटर हो जाते है चटे महीने में शिशु का रंग लाल होता है जिसमें से धमनियों को देखा जा सकता है इस समय शिशु के महसूस करने की शंता बढ़ जाती है और वो साउंड या म्योजिक को महसूस कर उस पर प्रतिक्रिया देने लगता है इस महीने के अन तक उसका वजन 600 ग्राम और लंबाई 30 सेंटीमीटर हो जाती है साथवे महीने में शिशु में फैट बढ़ने लगता है उसकी आवाज सुनने की शंता और अधिक बढ़ जाती है लाइट के प्रतिव अपना रियाक्शन देने लगता है और जल्दी जल्दी अपना स्थान बदलता रहता है इस समय तक शिशु इतना विक्सित हो चुका होता है कि किसी कारण से प्रेमिच्ची और डिलिवरी हो जाये तो वो जीवित रह सकता है आठवे महीने में शिशु की हलचल और अधिक बढ़ जाती है जिसे मां बहुत अच्छे से महसूस कर सकते है इस समय दिमाग का विकास तेजी से होता है और वो सुनने के साथ देख भी सकता है फेफडों के अलावा आन्या सभी शारिरिक अंगों का विकास पूरा हो चुका होता है इस महीने में शिशु का वजन सत्रा सो ग्राम होता है और लंबाई 42 सेंटीमीटर होती है अब महीला का नए जीवन को दुनिया में लाने के प्रती उत्साह चरम पर होता है और वो जन्म का इंतजार करने लगती है नवे महीने में बच्चे के फेफडे भी पूरी तरा से बन चुके होते हैं शरीर में हलचल बढ़ जाते है बलके जपकना, आखे बंद करना, सिर गुमाना और पकड़ने की शमता भी विक्सित हो जाते है इस महीने के अंतग गर्भाशे में जगा कम होने के कारण शिशु के हलचल कम होने लगते है इस समय बच्चे का वजन 2600 ग्राम और लंबाई 47.6 सेंटिमीटर होते है अब शिशु दुनिया में आने के लिए तयार हो जाता है और धीरे धीरे नीचे आने लगता है जन्ब के समय सामाने तया शिशु का सिर पहले बाहर आता है महिला के गर्भ धारन से लेकर शिशु के दुनिया में आने की यात्रा अनूठी और कई तरह के अनुभवलिये होते है डॉक्टर द्वारा दी गई तारीख नजदीक आने पर महिला नॉर्मल डिलिवरी के लिए शरीर पे जोर डालने लगती है ऐसा नहीं करना चाहिए यदि महिला स्वस्थ है तो नॉर्मल डिलिवरी की संभाबनाएं अधिक रहती है अबोर्शन कराने से खत्रा दोस्तों मा बनना हर महिला के लिए दुनिया का सबसे बड़ा वर्दान होता है लेकिन कई बार अंचाही प्रेग्नेंसी महिलाओं के लिए मुसीबत का सबब भी बन जाती है ऐसे मामलों में फिर उन्हें गर्वपात का सहारा लेना पड़ता है दोस्तों 20 हफते से पहले यूटरस में बेबी का हार्ट बीट बंद हो जाए तो उसे गर्वपात कहते हैं 20 हफते के बाद अबॉर्शन करवाना महिला के शरीर के लिए खतरनाक हो सकता है अगर कोई महिला 20 हफते के बाद अबॉर्शन कराना चाहती है तो उसे कोट से मनजूरी लेनी पड़ती है हमारे देश में Unnaboration को लेकर कई अधेमित ताए है जिसकी वज़ज़ से कई बार परिशानी का सामना करना पड़ता है गरपात से पहले इन बातों पर ध्यान किसी भी महिला को गरपात कराने से पहले Ultrasound कराना बेहत जरूरी होता है कई बार महिलाएं अल्ट्रा साउंड नहीं कराना चाहती लेकिन उनकी सेहत के लिए एक बार अल्ट्रा साउंड से प्रेगनेंसी को कनफर्म करना बेहद जरूरी होता है इससे पता चलता है कि कितने दिन की प्रेगनेंसी है और बच्चा बच्चेदानी के अंदर है या नहीं इन गोलियों की वज़े से गर्भाशे के लाइनिंग को नश्ट कर दिया जाता है, जिस जब भ्रून गर्भाशे से अलग हो जाता है और गर्फ खत्म हो जाता है। इस दोरान मिफिफ प्रस्टोन और मिफिफ प्रस्टॉल दो गोलियां लेनी होती हैं। एक दवाई पहले दी जाती है, बाकी की चार दवाईयां 48 घंटे के बाद दी जाती हैं। ब्लीटिंग के साथ ही अबोर्शन हो जाता है। बारा हपते के बाद की प्रेग्डेंसी में डी एनसी करना बहता रहता है। इसमें नॉर्मल डिलिवरी का तरीका ही अपनाया जाता है। मरीज को दवाई देकर पेन इंड्यूस किया जाता है। एक खस तरह की सिरेंज भुरुन को बाहर निकाल देती है। कई बार ऑक्सिटॉसिन की भी जरत पड़ती है। कई बार महिलाएं बिना डॉक्टर की सलाह के मेडिकल स्टोर से दवाई लेकर खा लेती हैं। ऐसी गलती करने से बचें। हलंकि अगर कोई मेडिकल स्टोर वाला ये दवाई बिना डॉक्टर के प्रस्क्रिप्शन के दे रहा है तो वो गैर कानून है। इसलिए अगर आप प्रेगनेंट हो गई हैं तो सबसे पहले किसे विशेशग्य के सलाह लें। ऐसे केसे में इंफेक्शन के चांसे भी बढ़ जाते हैं। और विवाहित लड़कियों के लिए कौन सा अबोर्शन सही। डॉक्टरों के मताबिक अबवाहिक लड़की अगर पहली बार प्रेगनेंट होई हैं तो उसके लिए मेडिकल अबोर्शन ही साही होता है। ऐसे केस में कोशुश की जाते हैं कि डीनसी ना किया जाए क्योंकि भविश्य में उनके लिए कुछ दिक्केतें आ सकते हैं। प्रेगनेंसी एक जटल प्रक्रिया होती है। खाने पीने में किसी भी तरह के लापरवाही का असर होने वाले बच्चे पर पढ़ता है। प्रेगनेंसी एक जाता है। प्रेगनेंसी में आलोवेरा का सेवन नहीं करना चाहिए। इससे प्रेगनेंसी खराब हो सकते है। प्रेगनेंसी के दौरान अलोवेरा क्रीम लगाने से कोई नुकसान नहीं होता। क्योंकि हम आपके लिए रोज ही इस तरह के वीडियोज बनाते रहते हैं। अपना ख्याल रखेगा। बाबाई। बाबाबाबबाबब